हेलो दोस्तों, मेरा नाम है नवीन और स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Tech Vision। दोस्तों, हमारे चैनल में हमने Daily Fitter MCQ की एक नई सीरीज़ स्टार्ट की है, जो कि आपको हर सुबह साढ़े चार बजे वीडियो अपलोड हो जाएगी। तो ये जो सीरीज़ है सिर्फ आपको हमारे यूट्यूब चैनल में मिलेगी, जो कि आपको चाहे आप आईटीआई स्टूडेंट हो चाहे एक्स स्टूडेंट हो, आपको किसी भी एग्ज़ाम, एनुअल एग्ज़ाम देनी हो, एंट्रेंस एग्ज़ाम देनी हो या किसी भी कंपटीशन एग्ज़ाम की तैयारी आप कर रहे हैं तो आपके लिए ये हेल्पफुल होगा। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का ये पहला क्लास। पहला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा रंग किरण खतरे के लिए उपयोग किया जाता है? बी किरण खतरे के लिए प्रयोग किया जाता है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, जो लाल रंग है वो खतरे के लिए प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा एक माइक्रोमीटर का हिस्सा नहीं है? माइक्रोमीटर का हिस्सा यानी कि माइक्रोमीटर का पार्ट्स कौन सा नहीं है? स्लिप, बीम, एनविल या स्पाइंडल। तो इसका सही आंसर है बीम। बीम जो होता है माइक्रोमीटर में नहीं होता है, बाकी आपका स्लिप जो है माइक्रोमीटर में, एनविल, स्पाइंडल सभी माइक्रोमीटर में होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केस हार्डनिंग खालिस्तान की सतह पर स्किन कठोर बनाने के एक विधि है, यानी कि केस हार्डनिंग किस मटेरियल पे किया जाता है? तो एलॉय स्टील के पार्ट पे, कास्ट आयरन पे, हाई कार्बन स्टील पार्ट पे या लो कार्बन स्टील पार्ट पे। सबसे पहले से समझिए कि केस हार्डनिंग करते क्यों। हार्डनिंग जो होता है वो कार्बन परसेंटेज बढ़ाने की एक विधि है, तो ये हम लोग लो कार्बन स्टील पे ही करेंगे। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि low carbon steel. Alloy steel पे नहीं करते हैं, कास्ट आयरन पे नहीं कर सकते हैं क्योंकि उसमें कार्बन की परसेंटेज ज़्यादा होती है। इसमें भी नहीं कर सकते हैं, हाई कार्बन स्टील के में भी नहीं कर सकते हैं। तो सही आंसर है हमारा low carbon steel. Next question है क्वेश्चन नंबर चार, एक लेथ पर टर्निंग ऑपरेशन के दौरान वर्ग या अनियमित आकृति कार्य टुकड़ों को खाली स्थान पर जड़ित करते हैं, यानी कि अनियमित जो या वर्गाकार जो जॉब होता है उसको किस चीज़ पे हम लोग होल्ड करते हैं। इसका ऑप्शन है थ्री जो chuck, collet chuck, independent chuck, four jaw self centering chuck. दोस्तों इस क्वेश्चन पे आपको कंफ्यूजन हो जाएगा क्योंकि आप हो सके तो आंसर आप यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी लगाइएगा, क्योंकि स्क्वायर जॉब या तो इंडिपेंडेंट चक के लिए जॉब के लिए हम लोग फोर जो चक का प्रयोग करते हैं, लेकिन ये जो फोर जो चक है वो सेल्फ सेंटरिंग चक है, यानी कि ये ऑटोमेटिक सेंटर पे आपका अलाइंस हो जाएगा। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, जो नॉर्मल फोर जो चक होता है उसे हम लोग इंडिपेंडेंट चक भी कहते हैं। तो इसका सही आंसर होगा option number C, independent chuck. Four jaw chuck को इंडिपेंडेंट चक भी कहते हैं। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर पाँच, एक रिंग गेज का उपयोग खालिस्तान मापने के लिए किया जाता है। तो रिंग गेज का प्रयोग बाहरी व्यास जो गोलाकार गोलाकार नहीं है उसे मापने के लिए करते हैं, या गोलाकार है परंतु बाहरी व्यास नहीं है उसको मापने के लिए करते हैं, या ए बी दोनों, या केवल बाहरी चूड़ियाँ। तो जो रिंग गेज है उसका प्रयोग हम लोग बाहरी चूड़ियाँ मापने के लिए करते हैं, यानी कि इस ऑप्शन का आंसर होगा option number D. Next question है क्वेश्चन नंबर सिक्स, रीमिंग खालिस्तान का प्रचलन है। रीमिंग क्यों किया जाता है? यानी दोस्तों यहाँ पे आपको लैंग्वेज जो है थोड़ा मुश्किल लग रहा होगा, लेकिन ये जो क्वेश्चन है किसी एग्जाम के कॉम्पिटिटिव एग्जाम में ऑनलाइन पूछा गया क्वेश्चन है, तो लैंग्वेज कुछ इसी तरह से रहता है, इसलिए हमने किसी तरह का फेरबदल नहीं किया है, आपको जस्ट इसी तरह से आपको प्रेजेंट किया है। तो रीमिंग का प्रचलन क्यों किया जाता है, रीमिंग क्यों किया जाता है? तो सही आंसर ऑप्शन है इसका बेलनाकार रूप से एक छिद्र के सिरे को बड़ा करने के लिए, या छिद्र के चारों ओर सतहों को स्मूथ या स्क्वायरिंग करने के लिए। ऑप्शन नंबर सी, एक छिद्र के सिरे का शंकु आकृतिकार विस्तार करने के लिए, शंकुकार बनाने के लिए, या ऑप्शन नंबर डी, एक छिद्र के आकार देना या तो प्रसरण यानी कि स्मूथ करने के लिए। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। जो हम लोग ड्रिलिंग करते हैं तो उसमें जो सतह जो होता है थोड़ा रफनेस, उसको हम लोग स्मूथ करने के लिए या तो उसे गोलाकार आकृति में शेप देने के लिए हम लोग रीमिंग का प्रयोग करते हैं, option number D. Next question है हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन, घरेलू तारों और छोटी इकाइयों के लिए निम्नलिखित का इस्तेमाल सुरक्षा उपाय के दृष्टि से किया जाता है। घरेलू तारों में कौन सा सुरक्षा उपकरण का प्रयोग किया जाता है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन है MCCB, MCB, OCB, ACB। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, एमसीबी का प्रयोग किया जाता है घरेलू जो बिजली के बोर्ड होते हैं उसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, फोर्जिंग किया जाता है जब धातु खालिस्तान अवस्था में होता है। तो ऑप्शन है इलास्टिक, सॉलिड, प्लास्टिक या लिक्विड। तो फोर्जिंग कब करते हैं? जब धातु हमारा सॉलिड अवस्था में होता है, यानी कि option number B. Next question है, डीसी अर्क वेल्डिंग में बिजली की खपत होती है। तो डीसी अर्क वेल्डिंग में बिजली की खपत कितनी होती है? तो कैलकुलेट करना मुश्किल है, या अर्क वेल्डिंग में बिजली की खपत से ज़्यादा होती है, या अर्क वेल्डिंग में बिजली की खपत से कम होती है, या हमारा ऑप्शन नंबर डी है अर्क वेल्डिंग में बिजली की खपत के समान। तो जो डीसी वेल्डिंग होता है उसमें बिजली का खपत हमारा एसी वेल्डिंग से ज़्यादा होता है, तो यानी कि option number D, option number D हमारा, सॉरी ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माइक्रोमीटर में रैचेट का उद्देश्य क्या है? तो माइक्रोमीटर में रैचेट का उद्देश्य क्या है? ऑप्शन ब्लू गति इनपुट करने के लिए, माइक्रो एक डायमेंशन लॉक करने के लिए, एक चूड़ी के घिसने का ख्याल रखने के लिए या पर्याप्त दबाव बनाए रखने के लिए। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, पर्याप्त दबाव बनाए रखने के लिए। रैचेट जो होता है, जो माइक्रोमीटर में या कहीं पर भी रैचेट जो होता है वो आपका प्रॉपर जो प्रेशर बनाए रखने के लिए किया जाता है, ताकि हम ज़्यादा प्रेशर हाथ से जब घुमा रहे हो माइक्रोमीटर को तो हाथ से ज़्यादा प्रेशर ना लग जाए, इस वजह से वहाँ पे प्रॉपर प्रेशर बनाए रखने के लिए रैचेट का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट है हमारा हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन है, क्लास ए आग खालिस्तान की वजह से लगती है। तो इसका ऑप्शन है ट्रांसफार्मर, ऑयल, केमिकल या वुड। तो इसका सही आंसर है वुड। अब हमारा आज का क्वेश्चन ऑफ द डे, मैं हर रोज़ आपको एक क्वेश्चन दूंगा जिसको आपको कमेंट बॉक्स में उसका आंसर बताना है। और आपको ये जो पीडीएफ है आप हमारे Telegram ग्रुप से भी ज्वाइन करके इसे डाउनलोड कर सकते हैं, जो कि बिल्कुल फ्री है। Telegram में जुड़ने के लिए आप Telegram के सर्च पैनल में टाइप कर सकते हैं tech vision, tech vision या Telegram का लिंक जो है हमारे Video के डिस्क्रिप्शन पे भी मिल जाएगा, तो वहाँ से आप जुड़ सकते हैं। तो आज का हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे है, औजार की लाइफ खालिस्तान के साथ बढ़ता है। एक औजार, एक टूल का लाइफ किसकी वजह से बढ़ता है? तो यहाँ पे ऑप्शन है cutting edge, cutting edge angle बढ़ाने से, नोज एंगल को घटाने से, या स्लाइड रेक एंगल घटाने से, या बैक रेक एंगल को घटाने से। तो कमेंट में आप आंसर ज़रूर दीजिए। तो ये था हमारा आज का क्लास। तो मिलते हैं अगले नए क्लास के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।